Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो से मैं Shyam Murli Manohar Pandey, assistant professor political science, आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ। विद्यार्थी मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे प्रदेश तरीके दक्षिण एशिया। पिछले लेक्चर में हमने परिचय, भूमि और लोग, दक्षिण एशियाई राज्यों की सीमा क्या है, उसकी भौगोलिक सीमाएं, जनसंख्या घनत्व, पॉपुलेशन डेंसिटी, वंशीयता, उनकी एथनिसिटी क्या है और इस क्षेत्र की भाषाएं क्या है, इस पर हमने चर्चा किया था। अब आगे हम चर्चा करेंगे कि दक्षिण एशिया क्षेत्र में धर्म, समाज और संस्कृति, आर्थिक परिसंपत्तियों के स्रोत क्या हैं, जैसे कि कृषि, ऊर्जा और ईंधन, खान और खनिज संसाधन, और इस क्षेत्र में जो प्रवासन रहा। इसके बाद हम सारांश के साथ इस एकम को समाप्त करेंगे। विद्यार्थी मित्रों, जब हम धर्म की स्थिति देखते हैं दक्षिण एशिया के क्षेत्र में, तो दक्षिण एशिया एक बहुधार्मिक क्षेत्र है। हिंदू यहाँ पे सबसे पुराना धर्म रहा है और इस क्षेत्र के अधिकांश लोग इसका पालन करते हैं। हिंदू धर्म का पालन करने वाले काफ़ी संख्या में हैं, बहुसंख्यक हैं। इस्लाम, ईसाई धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म और अन्य सम-, अन्य सभी जो प्रमुख धर्म हैं, इनका पालन भी इस क्षेत्र के लोग करते हैं, इनके मानने वाले हैं। हिंदू धर्म की तरह बौद्ध धर्म, जैन धर्म और जो सिख धर्म है, इसकी उत्पत्ति भारत भूमि से हुई है, इस क्षेत्र से हुई है। और जो दो धर्म हैं, इस्लाम और ईसाई, इनकी जो उत्पत्ति है, इनका जो ओरिजिन माना जाता है, वो पश्चिम एशियाई देशों में माना जाता है। विद्यार्थी मित्रों, अब हम एक एक करके सभी देशों पे चर्चा करेंगे और वहाँ की धार्मिक स्थिति का अवलोकन करेंगे। तो भारत एक बहुधार्मिक क्षेत्र है। भारत जो है यहाँ पे बहुधार्मिक देश है, यहाँ पे अनेकों धर्मों को मानने वाले लोग हैं। लेकिन इसके साथ-साथ जो भारत का संविधान है वो इसको एक धर्मनिरपेक्ष देश के रूप में देखता है और धर्मनिरपेक्ष देश मानता है। यहाँ पर सभी धर्मों का समान महत्व है। जनसंख्या के हिसाब से देखें तो 79.8% हिंदू हैं और इस्लाम को मानने वाले 14.2%, ईसाई 2.3, सिख 1.7, बौद्ध धर्म को मानने वाले 0.7 और जैन धर्म को मानने वाले 0.4% लोग हैं। पंजाब में सिख धर्म को मानने वालों की बहुलता है, जो भारत का एक प्रोविंस है पंजाब, और पाकिस्तान का भी एक प्रांत है पंजाब, वहाँ पे सिख डोमिनेंस पहले से ही रहा है।
2500 साल पहले स्थापित बौद्ध धर्म अब देश के प्रमुख धर्मों में से नहीं है। इस जो धर्म की उत्पत्ति है वो भारत और नेपाल दोनों ही देशों में माना जा सकता है, लेकिन इसके बावजूद अब इस धर्म के मानने वाले इस दक्षिण एशियाई क्षेत्र से भारत और नेपाल दोनों ही देशों में काफ़ी कम हैं। हम पाकिस्तान पे चर्चा करेंगे तो पाकिस्तान एक इस्लामिक राज्य है, वहाँ पे इस्लाम राज्य धर्म है और हिंदू और ईसाई जो हैं वो अल्पसंख्यक के रूप में मौजूद हैं। सुन्नी संप्रदाय जो इस्लाम का एक प्रमुख सेक्ट है वो प्रमुखता से वहाँ पे इसके मानने वाले लोग हैं। अहमदिया जैसे अन्य इस्लामी उप संप्रदाय को वो गैर इस्लामी मानते हैं, उनको इस्लामिक मानते ही नहीं हैं। हिंदू, ईसाई जैसे धार्मिक अल्पसंख्यक समूह उनके साथ वहाँ भेदभाव किया जाता है और इन धर्मों के अनुयायियों को निम्न वर्ग का नागरिक माना जाता है, सेकंड सेकंड कैटेगरी सिटीजन जैसे ट्रीट करते हैं। हम चर्चा करेंगे बांग्लादेश का तो वो भी बहुधार्मिक क्षेत्र है, वहाँ पे इस्लाम, हिंदू, बौद्ध और ईसाई को मानने वाले लोग हैं, लेकिन इस्लाम जो है वो वहाँ का राज्य धर्म है। हम चर्चा करेंगे मालदीव का। इस राज्य की जो 99 प्रतिशत जनता है वो मुस्लिम है और इस्लाम इस राज्य का मान्यता प्राप्त धर्म है। इस द्वीप पर जो मूल निवासी थे वो पहले हिंदू और बौद्ध थे, लेकिन मुस्लिम शासन की जो शुरुआत हुई और वहाँ पे एक मुस्लिम शासन रहा है, इसकी वजह से इस्लाम राज्य का एकमात्र धर्म बन गया। जब हम अफगानिस्तान को देखते हैं तो राज्य की 99 परसेंट जो जनता है वो मुस्लिम है और सिया संप्रदाय उसमें से केवल 10 प्रतिशत लोग हैं। इस्लाम जो है वो अफगानिस्तान का भी राज्य धर्म है और अन्य धर्म को मानने वालों की प्रतिशतता आप देखेंगे तो महज जीरो दशमलव तीन परसेंट है। हम भूटान को देखें तो भूटान मुख्य रूप से एक बौद्ध देश है, बुद्धिज्म को मानने वाले लोग वहाँ प्रमुखता से हैं। बौद्ध धर्म ने सातवीं सदी ईस्वी में भूटान में प्रवेश किया और भूटान के जो लोग हैं वो हिंदू देवी देवताओं को भी, उनके स्वरूप को भी स्वीकारते हैं। कुल आबादी का जो पचहत्तर प्रतिशत है वो बौद्ध है, बुद्धिज्म को मानने वाले हैं और जनसंख्या का तेईस प्रतिशत जो है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है जान के कि वो तेईस प्रतिशत लोग हिंदुइज्म को मानते हैं और हिंदू हैं। श्रीलंका पे जब हम चर्चा करेंगे तो यह एक बहुधार्मिक देश है। सम्राट अशोक के शासनकाल में जो उन्होंने बौद्ध भिक्षुओं को भेजा, हम जानते हैं कि उन्होंने बहुत सारे बौद्ध भिक्षुओं को अक्रॉस इंडिया, इंडिया के बाहर और फिर दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में भेजा, अन्य एशियाई देशों में भेजा। उसका असर रहा कि श्रीलंका भी एक बौद्ध धर्म को मानने वाला देश है। वहाँ पे आबादी का सत्तर प्रतिशत जो लोग हैं वो बुद्धिज्म को मानते हैं, पंद्रह प्रतिशत जो लोग हैं वो मुस्लिम धर्म को मानते हैं, इस्लाम को मानते हैं। ईसाई धर्म को मानने वाले क्रमशः सात दशमलव तीन छः और सात दशमलव छः दो प्रतिशत है मुस्लिम और ईसाई का जब हम देखेंगे।
नेपाल में हिंदू धर्म एक प्रमुख धर्म है और इसके मानने वाले लगभग 81 परसेंट है। 18वीं शताब्दी में गोरखा साम्राज्य जब आया तो वहाँ हिंदू एक प्रमुख धर्म बना, लेकिन उसके बाद वहाँ बुद्धिज्म फला फूला और अभी वहाँ बौद्ध धर्म को मानने वाले केवल 9 प्रतिशत हैं। तो जब हम देखेंगे कि नेपाल से ही कपिलवस्तु से जो बुद्ध धर्म का ओरिजिन होता है, आज नेपाल में ही उनके मानने वाले केवल 9 प्रतिशत हैं, बुद्धिज्म को मानने वाले वो अक्रॉस इंडिया, अक्रॉस ग्लोब फैला, लेकिन नेपाल में सस्टेन नहीं कर पाया, वहाँ पे वो फ्लरिश नहीं कर पाया, फल फूल नहीं पाया। समाज और संस्कृति पे हम चर्चा करेंगे दक्षिण एशिया के क्षेत्र में। दक्षिण एशिया की संस्कृति सबसे प्राचीन है और जीवंत रही है। अतीत में दक्षिण एशियाई लोगों ने विज्ञान, गणित, ज्योतिष, खगोल विज्ञान, साहित्य, दर्शन, वास्तुकला, इंजीनियरिंग, ललित कला और चिकित्सा के क्षेत्र में अद्भुत खोजें की हैं। न्याय, सांख्य, वैशेषिक जैसे दर्शन के विभिन्न विद्यालय इसी क्षेत्र में उत्पन्न हुए और विकसित हुए। गौतम, कपिल, कणाद, जैमिनी, आर्यभट्ट, भास्कर, पाणिनि, चरक, धन्वंतरी ऐसे विद्वज्जन, प्रसिद्ध विचारक जो आज भी विश्व के लिए बुद्ध जीवों के लिए एक प्रेरणा के स्रोत हैं, वो इसी क्षेत्र में जन्म लिए और फिर कार्य किए। दक्षिण एशिया और विशेष रूप से भारत दुनिया की संस्कृतियों का एक मिलन बिंदु बना रहा, जिसने सभी संस्कृतियों के मूल लक्षणों को अवशोषित किया है और इस प्रक्रिया में भारत खुद को सांस्कृतिक रूप से समृद्ध किया है। प्राचीन काल में इस क्षेत्र में आर्य, शक, हूण ये सब आए। मध्य युग में मुसलमानों का भी इस क्षेत्र में आक्रमण हुआ, इन्वेजन हुआ और उन्होंने इस क्षेत्र को अपना घर बनाया। वो कुछ समय तक यहाँ पे रहे, कुछ समय इसको हम मान सकते हैं कि कुछ सौ सालों तक उन्होंने यहाँ पे शासन किया, उनका राज रहा। आधुनिक युग में यूरोपीय लोगों ने इस भूमि पर आक्रमण किया, लेकिन पहले के प्रवास के विपरीत उन्होंने यहाँ केवल शासन किया और शोषण किया और इस क्षेत्र को कभी अपना नहीं माना। अनेकता के बीच एकता की इस अवधारणा को क्षेत्र के महान सम्राटों ने मान्यता दी और सहिष्णुता की नीति अपनाई। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के नेताओं ने देश की इस मौलिक एकता को, एकता की नींव पर एक मजबूत आधुनिक भारत का निर्माण किया। अब हम चर्चा करेंगे इस क्षेत्र के आर्थिक परिसंपत्तियों के स्रोत पर। विश्व बैंक जो है वो दक्षिण एशियाई देशों को निम्न आय वाले देशों की श्रेणी में रखा है। इस क्षेत्र में गरीबी का मुख्य कारण जो एक कॉलोनियलिज्म रहा, औपनिवेशिक शासन रहा है और उसका शोषण रहा है। परिणाम स्वरूप उत्पादन प्रक्रिया से उत्पन्न अधिकांश जो यहाँ से प्रोडक्ट होते थे वो पुनर्निवेश के बजाय साम्राज्यवादी देशों में चले गए। मतलब कि जिसने हम पे शासन किया वो यहाँ से यहाँ पे बने हुए माल को वापस हम पे बेचे और उससे प्रॉफिट जनरेट किए। साम्राज्यवादी देशों ने न केवल इन संसाधनों का दुरुपयोग किया बल्कि क्षेत्र के आर्थिक विकास को भी अवरुद्ध कर दिया और एक बाधक के रूप में रहे। भारत एक समय विश्व का अग्रणी औद्योगिक देश था और जब हम देखते हैं 18वीं सदी में तो विश्व के उत्पादन में भारत का हिस्सा लगभग 20 प्रतिशत था, जो 1900 तक घटकर 1.7 रह गया। तो लगभग 19 प्रतिशत का जो ह्रास देखते हैं, 18-19 प्रतिशत का, वो केवल 100 वर्षों में इतना हम नीचे आ गए। ब्रिटिश उपनिवेशवादियों ने इन दक्षिण एशियाई देशों का औद्योगिकीकरण करने के बजाय उन्हें अंतर्राष्ट्रीय पूंजीवादी बाजारों से जोड़ दिया। परिणाम स्वरूप जो ग्रेट ब्रिटेन है, जो इंग्लैंड है, वहां के उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने वाले दक्षिण एशियाई जो देश थे वो केवल आपूर्तिकर्ता बनकर रह गए और जो दूसरी ओर वे केवल औपनिवेशिक स्वामियों के तैयार माल के उपभोक्ता बन गए कि यहाँ से कच्चा माल को वो उठाते थे और ब्रिटेन में उसका पक्का माल बनता था और वापस भारत उपमहाद्वीप में उसको वापस लाके बेचते थे। लंबे साम्राज्यवादी शासन ने इन देशों पर अविकसितता का भारी बोझ डाला, जिससे आज दक्षिण एशियाई देश जूझ रहे हैं। अब हम कृषि पर नजर डालें तो कृषि दक्षिण एशियाई देशों के आर्थिक संसाधनों और गतिविधियों का मुख्य आधार रहा है और यहाँ की जो आय रही है वो कृषि आधारित रही है। सभी दक्षिण एशियाई देशों के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का एक मुख्य योगदान लगभग एक तिहाई का रहा है। वाणिज्यिक निर्यात इस क्षेत्र से एक तिहाई का हम देखते हैं। भारत में कृषि लगभग 70 प्रतिशत रोजगार प्रदान करती है। कृषि जो कृषि का विकास है और कृषि विकास मिट्टी की गुणवत्ता, पानी की उपलब्धता पर निर्भर करता है और दक्षिण एशिया भूमि और जल दोनों के ही मामले में समृद्धि रहा है। भारत के पास बहुत समृद्ध प्राकृतिक संसाधन है, अतः भारत ने कम समय में ही कई आर्थिक क्षेत्रों में आत्मनिर्भरता को पा लिया है, हासिल किया है। भारत के पास दुनिया में उपलब्ध सभी विभिन्न फसलों का उत्पादन करने की क्षमता है। हम देखते हैं कि मूंगफली, कागज, मक्का, जौ, चना, चावल, गेहूं, ज्वार, ये सब इसी क्षेत्र की उपज है, भारत भूमि की उपज है। देश में समृद्ध वन और ताजे पानी के विशाल स्रोत हैं जो औद्योगिक विकास के साथ साथ बिजली और ऊर्जा के उत्पादन में भी उपयोगी हैं। सिंधु नदी के विशाल मैदान पाकिस्तान की बढ़ती आबादी की अनाज की जरूरतों को पूरा करने के लिए समृद्ध जलोढ़ मिट्टी प्रदान करते हैं। तो पाकिस्तान की जो कृषि उत्पादन है वो भी विविध है, प्रचुर है। वहाँ पे भी चावल, गेहूं, मक्का, बाजरा, ज्वार उत्पादित होता है।
जो बांग्लादेश का कृषि है वो आधार बहुत समृद्ध है। देश की मिट्टी बहुत ही उपजाऊ है। चावल, गेहूं, धान, गन्ना, तंबाकू, तिलहन, दालें और आलू अच्छी मात्रा में वहाँ उपजते हैं, पैदा होते हैं। देश में चाय उत्पादन के लिए भी उपजाऊ मिट्टी है। औपनिवेशिक शक्तियाँ जो रही वो अपने लाभ के लिए जूट की जो नकदी फसल है उसके साथ साथ इस देश का भी शोषण किया। बांग्लादेश में भी अच्छा बांग्लादेश में भी अच्छा वन क्षेत्र है। पर्याप्त लकड़ी, बांस उत्पादन होता है इस क्षेत्र से और वन आधारित जो उद्योग है इसको यहाँ पर अभी और अच्छे से विकसित किया जा सकता है। नेपाल की अर्थव्यवस्था अगर हम देखें तो ये भी एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ पर चावल, मक्का और गेहूं उगता है। यदि आवश्यक बुनियादी ढांचा उपलब्ध कराया जाए तो नेपाल में बागवानी उद्योग विकसित करने की अभी और भी असीम संभावनाएं मौजूद हैं। नकदी फसलों में जूट और इलायची का उत्पादन करता है, जिसका उपयोग विदेशी मुद्रा अर्जित करने के लिए किया जाता है। श्रीलंका में भी कृषि उत्पादनों के अलावा बागवानी पर आधारित समृद्ध संसाधन है। देश में चाय, रबर, नारियल इन सब चीज़ों का उत्पादन होता है। ऊर्जा ईंधन पे हम चर्चा करें तो दक्षिण एशिया में ऊर्जा और खनिज संपदा की विशाल श्रृंखला है और यह जो भू राजनीतिक क्षेत्र विभाजन में असमान रूप से वितरित है। भारत और पाकिस्तान के पास कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस के भंडार हैं, जबकि बांग्लादेश के पास मुख्य ऊर्जा के स्रोत के रूप में प्राकृतिक गैस है। इस क्षेत्र के अधिकांश देशों में जल विद्युत के माध्यम से बिजली का उत्पादन किया जा सकता है। हम देखते हैं कि भारत में विशाल कोयला भंडार, जल विद्युत संसाधन, मध्यम और पेट्रोलियम के जो क्षेत्र हैं वो उपलब्ध हैं। भारत की अधिकांश जो कोयला खदानें हैं वो पश्चिम बंगाल, बिहार में स्थित हैं, लेकिन इसके साथ साथ कोयला महाराष्ट्र, आंध्रा और मध्य प्रदेश के हिस्सों में भी कोयले की उपलब्धता है। कोयला पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत में भी और पंजाब में भी पाया जाता है और पाकिस्तान में हम देखो तो सिंध के कुछ भागों में तेल भी प्राप्त होता है। खान और खनिज संसाधन हम देखें तो 18वीं सदी में विश्व के कुल उत्पादन का लगभग पांचवा हिस्सा इसी क्षेत्र में उत्पादित होता था। इससे पता चलता है कि यह क्षेत्र औद्योगिक उत्पादन के लिए संसाधनों से समृद्ध रहा है। भारत खानों और खनिज संपदा से समृद्ध है। यह संपदा औद्योगिक विकास के लिए बहुत आवश्यक है। भारत पिग आयरन, मैग्नीज, जस्ता, तांबा, ग्रेनाइट में इन सब में समृद्ध है। पाकिस्तान के पास भी खनिज और खनिज संसाधन है। नमक, लौह अयस्क, सल्फर, क्रोमाइट, सिलिका, चूना पत्थर, कोयला, ये सब खनिज वहाँ पे उपलब्ध हैं। हम चर्चा करेंगे प्रवासन के बारे में दक्षिण एशिया क्षेत्र में। तो सदियों से लोग दूर दूर से दक्षिण एशिया के क्षेत्र में आए और कई यात्रियों ने अपने यात्रा वृत्तांत में इस क्षेत्र का वर्णन किया है और उन्होंने लिखा है इसके प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में, पूजा स्थल के बारे में, यहाँ के उच्च शिक्षा केंद्रों के बारे में लिखा है और कैसे पर्यटक आकर्षित रहे हैं इन सब चीज़ों के पढ़कर इसका जिक्र हुआ है। सिकंदर और बाबर जैसे विजेताओं, साहसी लोगों ने इस क्षेत्र की प्राकृतिक सुंदरता की प्रशंसा की है। बाबर ने अपनी जीवनी बाबरनामा में इस भूमि के प्राकृतिक सौंदर्य का विस्तार से वर्णन किया है। यदि उचित बुनियादी ढांचा तैयार किया जाए तो दक्षिण एशिया के जो सारे देश हैं ये पर्यटन के रूप में विदेशी मुद्रा को एक आय का प्रमुख स्रोत बना सकते हैं। पर्यटन को डेवलप करके काफ़ी विदेशी मुद्रा अर्जित कर सकते हैं। सारांश, उपमहाद्वीपीय आकार के भूभाग पर स्थित दक्षिण एशिया के देशों में तीन मुख्य भौगोलिक क्षेत्र और काफ़ी अलग उत्पत्ति के हैं। कुछ क्षेत्र अत्यंत प्राचीन हैं तो कुछ भूवैज्ञानिक दृष्टि से लगभग नए हैं। यह क्षेत्र दुनिया की सबसे बड़ी, सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं और चोटियों, पृथ्वी पर सबसे पांच जो बड़े महासागर हैं, दुनिया की सबसे द्वीपीय खाड़ी यहाँ पर मौजूद है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि दक्षिण एशिया का जो क्षेत्र है वो विविध आयामों में किस तरह से समृद्ध है। तो विद्यार्थी मित्रों, आज के वीडियो लेक्चर के इस अंक में इतना ही। हम फिर मिलेंगे नए रोचक विषय के साथ। तब तक के लिए मैं विदा लेता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।